आज बनाएँगे तीखा चटपटा एकदम बाज़ार जैसा fried rice जो हमारे घर में चावल बच जाते हैं उसी से। तो चलिए फ्रेंड्स, Rupa ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो veg fried rice बनाने के लिए कढ़ाई या पैन को गर्म कर लीजिए और उसमें तेल डाल लीजिए, या रिफाइन या सरसों तेल जो भी खाते हो। एक चम्मच साबुत जीरा चटका लीजिए, लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्ची और दो हमने लाल मिर्ची भी लिया है तीखा के लिए, क्योंकि तीखा चटपटा होगा तो खाने में बहुत बहुत ही टेस्टी लगेगी। अगर बच्चे के लिए बना रहे हो तो कम डालिएगा। अब इसमें जाएगा एक प्याज, इसके बिना तो स्वाद ही अधूरा होता है। तो एक बड़ा प्याज हमने 100 ग्राम मटर इसी टाइम डालकर अच्छे से इसे सॉफ्ट कर लेंगे। आप चाहे तो शिमला मिर्च, गाजर या मनपसंद की कोई भी सब्जियां डाल सकते हो, या घर में जो भी सब्जियां पड़ी हो उसको से भी आप बना सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि सारे तरह की सब्जियां रहो। हमारे पास मटर थी इसलिए इसमें मटर डाला हूँ मैंने। पके हुए टमाटर, इससे क्या होगा, सारी सब्जियां हैं जो पक जाएगी अच्छे से, क्योंकि सब्जियों को हमें ज़्यादा गलाना नहीं, क्रंची रखना है। थोड़े से मसाले इसमें डाल दिए हैं, जीरा पाउडर और नमक। अब एक चम्मच हमने शेजवान सॉस डाली हूँ, बहुत ही टेस्ट लगता है, एकदम बाज़ार में जैसे मिलते हैं ना veg fried rice, बस उस तरह के खाने में लगते हैं, बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगती है। तो हो आपके पास तो ज़रूर डालिएगा। थोड़ा सा इसे हम भून लेते हैं। सारे सब्जियां उसे ना खड़े रखना है, इसे गलाना नहीं है, ताकि जो खाएं तो मुंह में क्रंची से बहुत ही टेस्टी लगे। इस प्रकार से इसे भून लीजिएगा। क्या है तो इसे आधा मतलब आधा ही पकाइएगा, ज़्यादा नहीं। अब जाएगा इसमें राइस। ये हमारे रात के बचे हुए राइस है, आप ताज़ा राइस से भी बना सकते हो या ठंडी राइस से भी बना सकते हो। और थोड़ी सी हमने हरी प्याज डाला है, इसे स्वाद बहुत ही बढ़िया आ जाती है। देखने में ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत भी लगती है और खाने में बहुत बहुत ही टेस्टी लगती है। तो हमारे घर में रोज़ ही चावल बनते हैं, बच भी जाती है और ठंडी भी हो जाती है। ठंडी का मौसम है तो खाने का ऐसे मन नहीं होता है, ज़्यादातर लोग तो बचते हैं तो दाल चावल के साथ खा लेते हैं, लेकिन आप इसे फ्राई करके खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। और सारे चावल है जो ख़त्म भी हो जाएंगे, बर्बाद भी नहीं होंगे। तो इस तरह से इसे दो मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लीजिए, एकदम खिले खिले बनके तैयार हो जाएंगे। इसके बाद एक मसाला डालना है, वो है शेजवान मसाला, बहुत ही टेस्टी लगती है। और हरा धनिया, इसके बिना तो veg fried rice एकदम अधूरी है। इसे डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मसाला और धनिया की पत्ती डालते ही गजब का एकदम खुशबू आ जाता है, एकदम कमाल का लगता है खाने में। आप इस तरह से बनाएंगे तो शेजवान मसाला का जो स्वाद होता है ना, एकदम अमेजिंग होता है। आप इसे ट्राई कीजिएगा, अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा और नहीं हो तो काली मिर्ची भी आप इसके जगह पे ऐड कर सकते हैं। इससे भी राइस जो फ्राई होगी काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टी लगेगी खाने में। और सारे को अच्छे से मिक्स करने के बाद जाएगा खटास के लिए नींबू, जिससे ये तीखा, नमकीन, चटपटा और थोड़ा सा खटास बनने का तो खाने में ना बहुत बहुत टेस्टी लगता है। तो हमने थोड़ा सा इसमें नींबू का रस डाल लिया है और ये देखिए देखने में ना एकदम बहुत ही ज़्यादा ये खूबसूरत लग रही है, कलर भी बहुत बढ़िया इस पर चढ़ा है और खाने में भी बहुत ये टेस्टी लगती है।
ये देख पा रहे होंगे आप, बहुत ही तीखा चटपटा नमकीन खाने में ना बहुत ही ये मज़े का लगता है। तो इस प्रकार से इसे फ्राई कर लिया है, आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकती है, एकदम खिली खिली बनके ये तैयार हो गई है। इसे आपको एकदम गर्मा गर्म खा लीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे चटनी सॉस सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं है, आप इसे ऐसे ही खाइए, थोड़ा बहुत सैलड भी ले सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो bache Hue chawal को आप इस प्रकार से बना सकते हैं, बहुत ही कमाल का लगता है। आप ये बाज़ार से पैसे जो खर्च करके वेज राइस मंगाते हैं, आप घर पे बचे चावल से भी बना सकते हैं। और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी फ्रेंड्स हमें कमेंट करके बताएं, और अच्छी लगी तो प्यारा सा एक छोटा सा लाइक दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।